बिहार में पंचायत स्तर के प्रतिनिधियों को लेकर एक बड़ी खबर है कि सरकार जिन मुखिया को भ्रष्टाचार के आरोप में संलिप्त पाए जाने पर पद से हटा रही थी, उन्हें अब फिलहाल सरकार चाहकर भी उनके पद से नहीं हटा सकती है। सरकार जिन पंचायत प्रतिनिधियों को यह डर दिखाती थी कि अगर वे अपने काम को ठीक ढंग से नहीं करेंगे तो उन्हें पद से हटा दिया जाएगा, उस पर अब हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला आया है। कोर्ट ने इस फैसला के साथ ही दूसरे आदेश को रद्द भी कर दिया है, जिनमें मुखिया को उनके पद से हटाए जाने का निर्देश दिया गया था। पूरी बात यह है कि बिहार में अपने पद का दुरुपयोग करने के लिए पंचायत स्तर के प्रतिनिधि यानी कि मुखिया को उनके पद से हटाए जाने का आदेश दिया गया था, लेकिन अब हाई कोर्ट ने प्रधान सचिव के इस आदेश को ही रद्द कर दिया है। पूरा मामला क्या है और कैसे यह मामला हाई कोर्ट के दरवाजे तक पहुंचा, उस पर आगे चर्चा करेंगे और यह भी जानेंगे कि आखिर मुखिया को हटाए जाने का संवैधानिक तरीका क्या है और आखिर क्यों बिहार में उस संवैधानिक तरीका को फिलहाल लागू नहीं किया जा सकता है। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। बिहार में मुखिया और उप मुखिया को पद से हटाए जाने के लिए लोक प्रहरी की अनुशंसा अब जरूरी होगी, लेकिन सबसे बड़ी समस्या है कि बिहार में अभी तक लोक प्रहरी का गठन ही नहीं किया जा सका है। बिहार में अगर मुखिया जी लोगों को पद से हटाना होगा तो लोक प्रहरी की अनुशंसा को जरूरी बताया गया है, लेकिन विडंबना देखिए कि अभी तक बिहार में इस प्रकार की किसी संस्था का गठन किया ही नहीं गया है। अब पूरा मामला सीतामढ़ी से जुड़ा हुआ है। डुमरा ब्लॉक स्थित विशुनपुर ग्राम पंचायत के मुखिया ने एक याचिका दायर की थी। पूरा मामला नल जल योजना से जुड़ा हुआ है। बताया गया है कि ग्राम सभा की एक बैठक हुई और उसी बैठक में एक फैसला पारित किया गया। उसी फैसले के बाद मुखिया ने नल जल योजना के लिए 18 लाख रुपए की निकासी की, लेकिन कई महीनों बाद तक जब इस पर कोई अमल नहीं हुआ तो उन्होंने सूद सहित उस रुपए को वापस बैंक में जमा कर दिया। इसी मामला के कारण विभाग ने मुखिया पर पद के दुरुपयोग का आरोप लगाया और फिर मुखिया पर कार्रवाई की गई। जब मुखिया पर कार्रवाई की गई तब उनके तरफ से अदालत में एक याचिका दायर की गई, जिसमें अपनी बातों को उन्होंने रखा था। विभाग की तरफ से मुखिया को पद से हटाया जा चुका था, लेकिन इस याचिका पर सुनवाई करते हुए अब कोर्ट की तरफ से कहा गया है कि यह पंचायती राज अधिनियम का स्पष्ट तौर पर उल्लंघन है और इसी के साथ कोर्ट ने मुखिया को पद से हटाए जाने वाले आदेश को भी रद्द कर दिया है। मुखिया को पद से हटाए जाने की कार्रवाई पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव की तरफ से की गई थी। प्रधान सचिव ने कार्रवाई तो कर दी, लेकिन इसमें लोक प्रहरी का कहीं कोई जिक्र नहीं था। वहीं पंचायती राज अधिनियम की धारा 18 में संशोधन कर मुखिया और उप मुखिया को पद से हटाए जाने के पूर्व लोक प्रहरी की अनुशंसा को जरूरी किया गया था। यह सब लगभग एक दशक पहले ही किया गया था, लेकिन अब तक बिहार में लोक प्रहरी नाम की किसी संस्था का गठन हो ही नहीं पाया है, जिसके कारण अब हाईकोर्ट ने किसी भी मुखिया को पद से हटाए जाने के पूर्व लोक प्रहरी की अनुशंसा को जरूरी बता दिया है।
लोक प्रहरी का गठन न होने के कारण राज्य सरकार उस शक्ति को अपने हिसाब से लागू करती है। कहा गया है कि लोक प्रहरी जैसी संस्था न होने के कारण अधिकारी अपनी मनमानी कर रहे हैं। बताया गया है कि सीतामढ़ी के ही एक और ग्राम पंचायत जिसका नाम बरियारपुर है, वहां के मुखिया पर याचिकाकर्ता से ज्यादा गंभीर आरोप थे, उसके बावजूद उन्हें केवल चेतावनी देकर छोड़ दिया गया। वहीं याचिकाकर्ता को उनके पद से हटा दिया गया। याचिकाकर्ता की तरफ से इस प्रकार की किसी भी कार्रवाई को गैरकानूनी बताया गया था और अब कोर्ट ने भी आदेश को निरस्त कर यह संदेश दे दिया है कि इस प्रकार की किसी भी कार्रवाई को कोर्ट स्वीकार नहीं करेगा। सुनवाई के दौरान कहा गया कि nitish sarkar के अधिकारी लोक प्रहरी की शक्ति का गैरकानूनी तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। सरकार को चाहिए कि जल्द से जल्द लोक प्रहरी संस्था का गठन करे, जिससे कि जो भी दोषी मुखिया हो या फिर ऐसा लगे कि जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, उन्हें उनके पद से मुक्त किया जा सके, क्योंकि बिना लोक प्रहरी के करना अब यह संभव नहीं है। अंत में जान लीजिए कि लोक प्रहरी क्या होता है। बिहार राज्य पंचायती अधिनियम 2011 की धारा पांच ऑफ एक सौ बावन के तहत ऐसी व्यवस्था की गई है जिस प्रकार से लोकायुक्त का गठन होता है, उसी के तर्ज पर एक लोक प्रहरी का पद भी गठित किया जाएगा या संस्था गठित किया जाएगा। उसी में इस बात का जिक्र है कि लोक प्रहरी की अनुशंसा के बिना मुखिया एवं उप मुखिया को नहीं हटाया जा सकता है। आगे इससे जुड़ी जो भी खबर आएगी उसे आप तक पहुंचाते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं अंबुजानंद और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।